आप बताएं क्या स्थिति है वॉइस की, कमेंट फॉर वॉइस करें। ठीक है, good Sunil ji, good response आ गया। बाकी लोग भी जो है वो आ जाएंगे थोड़ी देर में, लाइव सभी हो जाएंगे। अभी वॉइस क्लियर है? Comment please. Sunil ji, हो सकता है कि शायद वहाँ जो है वो नेट की स्पीड का कोई इशू हो सकता है, क्योंकि इधर से तो नेट ठीक ठाक चल रहा है। ठीक है, शुरू करते हैं। ये जो है वो फ्लाइंग कैचिंग मशीन जो होती है उसमें लगाने वाला ट्रैप है। इसको फ्लाई कैचर जो है वो शीट बोला जाता है और ये तकरीबन दो फीट वाले जो फ्लाई कैचर होते हैं उसमें यूज होने के लिए होती है। इसमें जो है यहाँ पे ये जो ब्लैक हिस्सा होता है गम मजबूत है भाई, देखो निकल नहीं रही है, खूब ताकत लगानी पड़ रही है, ताकत लगाने से निकल रही है, इसका मतलब गम जो है वो दमदार तो है, दम है इस शीट में। और देखते हैं टेस्टिंग करके, हाँ आवाज़ आ रही है। ये इस तरीके की जो है गम होती है और ब्लैक कलर जो होता है वो इसलिए होता है कि जब प्रकाश परपंच वाली प्रक्रिया से वो मशीन काम करती है, यानी कि प्रकाश को देख करके इंसेक्ट अट्रैक्ट होते हैं और अट्रैक्ट होने के बाद जो है वो इस पे आकर के चिपक जाते हैं। और यही रीज़न है कि ये जो है ब्लैक कलर का होता है। प्रेशर में जो है वो दौड़ करके आता है इंसेक्ट, लाइट में होता है, उसे अचानक से ब्लैक दिखाई देता है, आगे लगता है उसको अंधेरा है, वो वो इस पे जा करके जो है टच होता है। जैसे ही वो टच होता है यहाँ कैप्चर हो जाता है। यही इसका है। जो पिछली वाली हमने शीट दिखाई थी उसमें यहाँ पे ना परपेटिंग दी हुई थी, उसको जो है परपेटिंग के हिसाब से जो है मोड़ा जा सकता था, लेकिन इसको जो है सिर्फ काटा जा सकता है या फिर इसको एज it is he place किया जा सकता है। बाकायदा क्वालिटी इसकी जो है ज़बरदस्त है, उससे बेहतर है, लेकिन उसमें एक क्वालिटी थी कि परपेटिंग हो रखी थी और इसमें वो क्वालिटी नहीं है कि परपेटिंग नहीं हो रखी है। अदरवाइज ग्लू की क्वांटिटी में इसमें कोई समझौता नहीं किया गया है, ग्लू इसमें अच्छी है। आप दोनों में से जो आपके यहाँ अवेलेबल हो इस्तेमाल कर सकते हैं। जब दो चार दस पाँच तक कंपनियों के बोर्ड आप इस तरीके के लेंगे और जैसे मैंने बताया है ऐसे यूँ टच करके जो है वो टेस्टिंग करेंगे तो डेफिनेटली आपको आइडिया हो जाएगा कि इसमें ज़्यादा है ग्लू और किसमें कम है, क्वालिटी अपने आप जज हो जाएगी। ठीक है, तो ये तो बात रही जो है इन प्रोडक्ट्स की कि जो है वो किस तरीके से काम करेंगे। अब भाई ने सवाल पूछा है कि cockroach gel जो है वो कैसे बनेगा और उसका जो है प्रोसीजर क्या है, उस पे चर्चा कर लेते हैं। तो जैसे आपका जो है पेस्ट कंट्रोल का लाइसेंस बनता है, उसी संस्था के द्वारा जो है मैन्युफैक्चरिंग का लाइसेंस भी दिया जाता है। बेसिकली जो लाइसेंस होते हैं वो तीन कैटेगरी के लाइसेंस होते हैं। एक जो आप पेस्ट कंट्रोल में इस्तेमाल करते हैं वो होता है कि आप कॉमर्शियली यूज कर सकते हैं इंसेक्टिसाइड को और स्टॉक कर सकते हैं, एग्जिबिट कर सकते हैं। दूसरा लाइसेंस आपका बनता है ट्रेडिंग का, जिसमें आप जो है वो केमिकल शॉप खोल सकते हैं और किसानों को या फिर पेस्ट कंट्रोल जो कंपनियां हैं उनको अपने केमिकल प्रोडक्ट जो हैं वो मार्केट से बल्क में बाय करके और उनकी ट्रेड कर सकते हैं।
सेल परचेज का अगर बोले तो वो एक लाइसेंस होता है, उसमें भी बीएससी एग्रीकल्चर और ये जो सेम योग्यता की आपकी आवश्यकता होती है जो पेस्ट कंट्रोल में होती है। पेस्ट कंट्रोल में पहले एग्रीकल्चर बीएससी होता था और केमिस्ट्री या पीसीएम से होता था, लेकिन अब जो है कुछ जगह कुछ स्टेट ने रिलैक्सेशन दे दिया है कि बीएससी जो है वो किसी भी स्ट्रीम से आपने किया हो तो आपको लाइसेंस के लिए एलिजिबल माना जाएगा, और एग्रीकल्चर जो है वो स्टार्टिंग से ही लिस्ट में है। तो आपको जो है सीआईबी जो होती है, सेंट्रल इंसेक्टिसाइड बोर्ड जो है, वहाँ पे आपको एप्लीकेशन देनी है मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तीसरा जो लाइसेंस है वो मैन्युफैक्चरिंग का है और वहीं से आपका ये बनेगा। तो कुल मिला के आप जो है तीनों लाइसेंस की एप्लीकेशन आपकी इकट्ठी जाने वाली है। आप मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, फिर उसका स्टोरेज और उसकी मार्केटिंग करेंगे, उसके बाद जो है आप चाहें तो उसके जो है कंजम्पशन भी करा सकते हैं, क्योंकि आप उसके डेमो और टेस्ट जो करेंगे उसको करने के लिए आपको वो परमिशन लगेगी। तो आपके कुल मिलाकर के जो तीन लाइसेंस होते हैं तीनों एक तरीके से तैयार हो गए, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग वाले लाइसेंस के साथ में आपके जो है बाकी के दो लाइसेंस भी ऑटोमेटिकली बन जाएंगे। अब बात आती है कि जो है मैन्युफैक्चरिंग का प्लांट होता है काफ़ी बड़ा और महंगा भी सिस्टम होता है, तो जिन लोगों के पास ऑलरेडी प्लांट्स लगे हुए हैं वो लोग जो हैं उस पर सिर्फ उसी का काम करते हैं और जो भी नए मार्केट प्लेयर होते हैं उनके नाम से उनकी ब्रांडिंग करके वो जो है आपको केमिकल्स पैक करके दे देते हैं। तो सबसे पहले आप अपनी जो है एक फर्म रजिस्टर्ड करा लीजिए, फिर उस लाइसेंस के लिए अप्लाई कीजिए और जो मैन्युफैक्चरिंग वाले यूनिट्स हैं उनसे जाकर के पहले मिल लीजिए। वहाँ वो बताएंगे आपको कि कितनी क्वांटिटी आपको स्टार्टिंग में ऑर्डर करनी होगी, कैसे उसकी ब्रांडिंग होगी, कैसे पैकिंग होगी, क्या उधारी रहेगी, क्या नगद रहेगी, मार्केट की क्या स्ट्रेटेजी है, कौन सा प्रोडक्ट नया चल रहा है, वो सारी चीज़ें आपको सजेस्ट करेंगे। तो वहाँ आप विजिट कीजिए, जो भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है आप गूगल करेंगे तो वहाँ से आपको मिल जाएगी जानकारी, नंबर भी मिल जाएंगे उन लोगों के। उसके बाद आप अपना बजट बना करके और फिर अप्लाई में जाइए। लंबी प्रक्रिया है। इसके साथ साथ जो है आप बाकी अदर केमिकल भी मार्केट में ला सकते हैं। ये तो हुई कानूनी तौर पे जो है इसको लेकर के आने वाली। बाकी बाजार में जो है बहुत सारे प्रोडक्ट जो हैं ऑलरेडी अवेलेबल हैं, जो आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। मैक्स फोर्स जो है वो बायर का प्रोडक्ट है। इसके अलावा जो है अर्बुदा का एक जेल आ रहा है, बिना नाम के भी कुछ जेल जो है मार्केट में अवेलेबल हैं जो ठीक ठाक काम कर रहे हैं। तो आप देख लीजिए कि आपको क्या सूट करता है, उस हिसाब से जो है ये काम भी हो सकता है। आप जेल बनाएं, चाहे जो है इसके अलावा और कोई केमिकल लाना चाहते हैं तो वो भी आप ला सकते हैं। यही इसकी प्रक्रिया है, सारे प्रोडक्ट इसी तरीके से आएंगे। इनके जो जेनरिक चीज़ें होती हैं उनके जो फार्मूले जो हैं वो कोई भी बना सकता है। जो कुछ यूनिक प्रोडक्ट हैं उनके फार्मूले जो हैं वो खरीदने होते हैं, पेड फार्मूले होते हैं, वो उन्हीं कंपनियों से मिलेंगे जिन्होंने उसका पेटेंट करा रखा है। पेटेंट की प्रक्रिया भी ये है कि पेटेंट जो है वो लाइफ टाइम नहीं होते हैं, कुछ समय के लिए पेटेंट किए गए होते हैं, 10 साल, 15 साल, 20 साल। तो उस तरीके से जो जिनके पास हैं वो कर रहे हैं। बायर के भी कुछ टेक्निकल ऐसे हैं जो सिर्फ बायर ही बनाती है, ऐसे जो है वो सुमिटोमो केमिकल्स के पास भी एक दो केमिकल ऐसा है जो वो ही केवल उसको बनाती है। तो हर कंपनी के पास कुछ एक दो यूनिक प्रोडक्ट रहता है, बाकी जेनरिक जो है वो कोई भी बना लेगा और सब बना के बेच भी रहे हैं, मार्केट में बहुत सारा आ रहा है। अब जेनरिक की बात करें तो अल्फा साइपरमेथ्रिन है, पूरा जेनरिक में चल रहा है, क्लोरो है जेनरिक में चल रहा है। तो ऐसे खूब सारे प्रोडक्ट हैं जो जेनरिक में हैं और यूज़ में आते हैं, लगातार चल रहे हैं। और किसी का कोई सवाल है तो बताइए, नहीं तो जो है स्ट्रीमिंग को लास्ट कर देते हैं और फिर जो है नेक्स्ट वीक कोशिश करते हैं कि आज ही के दिन हम फिर 9 बजे जो है हाजिर हों आपके नए सवालों के साथ में और फिर चर्चा करेंगे। इसी तरीके से बने रहिए और चैनल को सपोर्ट करते रहिए। आप लोगों का सहयोग जो है वही हमारा मोटिवेशन है। धन्यवाद। जाते जाते जो है एक क्वेश्चन और आ गया है, ये पूछना चाह रहे हैं भाई साहब जो हैं कि can we make our own cockroach gel. तो देखिए जेल आप जो है वो बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए लाइसेंस तो लगेगा। आप अपने लिए बनाएं चाहे उसको मार्केट में सेल करने के लिए बनाएं, लेकिन उसको जब आप तैयार करेंगे तो कोई ना कोई नाम, पता, फॉर्मुलेशन तो देना ही पड़ेगा ना उसको, जब ही वो जो है काम कर पाएगा। और बाकी देसी नुस्खा तो जो है वो उसके लिए तो किसी चीज़ की कोई ज़रूरत ही नहीं है। आप अपने हिसाब से किसी चीज़ में जो है मिक्स करके उसका यूज़ कर सकते हैं, तो कौन देखने जा रहा है। जब आप उसको कॉमर्शियली प्रोडक्शन करेंगे तो उसमें जो है ज़रूरत लाइसेंस की पड़ती है, वही प्रक्रिया हमने बताई है।
सैंपल कोटेशन की तो हमने एक अलग से ही जो है वो मेल कैसे बनाते हैं, कैसे ड्राफ्टिंग करते हैं, उसकी वीडियो डाली हुई है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जब भी आपको किसी को पेस्ट कंट्रोल की कोटेशन देनी होती है तो कोटेशन से पहले जो है आपको उस क्षेत्र का इंस्पेक्शन करना होता है जहाँ पे समस्या है। जब तक आप सही से इंस्पेक्शन नहीं करेंगे वहाँ आपके जो है ना रिजल्ट्स आने वाले हैं और ना ही कोई बेनिफिट होने वाला है। सबसे पहले जो है प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लीजिए कि वहाँ जो है क्या समस्या है, फिर उसकी जो है अपने मन में एक कैलकुलेशन लगाइए कि किस चीज़ का कितना खर्चा आने वाला है। और जब आप कोटेशन बनाते हैं तो उसमें हर चीज़ को नैरेट करके उसके प्राइस स्क्वायर फीट के हिसाब से या जिस स्टैंडर्ड पे आप चाहते हैं उस तरीके से ले लीजिए। जो काम ज़्यादा मात्रा में होने वाला है उसके प्राइस आप ठीक रखिए, और जो काम कम मात्रा में होने वाला है या हो भी सकता है या नहीं हो सकता है, as and when required basis वाला है, उसके प्राइस को आप ज़्यादा कम रखिए। ये बेस्ट पॉलिसी है किसी को कोट करने का। और फिर जो है आप वो नरेशन के साथ में थैंक्स वगैरह लगा करके उसको आप भेज दीजिए। तो ये एक तरीका है। फिर उसको रेगुलर फॉलोअप करना है, क्या चीज़ है, क्योंकि आपको तुलनात्मक अध्ययन करना है। आपके जो बाकी साथी मार्केट में बैठे हुए हैं वो भी कोटेशन डालेंगे, उनकी कोटेशन भी जो है वो वैलिड है। तो उसी तरीके से आपको कॉम्पिटिटिव रेट देने हैं और जो समस्या है एग्जैक्टली उसको बेस करते हुए देने हैं, क्योंकि आपने अगर काम उठा भी लिया तो कल की डेट में जब तक आप कस्टमर को सेटिस्फाई नहीं करोगे, उसके रिजल्ट्स अच्छे नहीं होंगे, तब तक जो है वो ना कोट का कोई बेनिफिट है ना सर्विस देने का कोई बेनिफिट है। जब तक कस्टमर आपका जो है रिपीट नहीं होगा तब तक जो है आपका बिजनेस ग्रो नहीं होगा। रिपीटेशन कस्टमर का बहुत जरूरी है और रिपीटेशन आता है उसके सेटिस्फेक्शन से। आपकी सर्विसेज जो हैं वो अच्छी होनी चाहिए, उनके रिजल्ट्स अच्छे होने चाहिए, तो डेफिनेटली जो है वो आएंगे। और किसी का कोई सवाल है तो चलते चलते पूछ लीजिए, नहीं तो फिर जो है हम इसको क्लोज करेंगे और नेक्स्ट वीक जो है आपको इसी दिन 9 बजे फिर मुलाकात होगी। जो लोग, जो भाई हिस्सा नहीं ले पाए हैं लाइव स्ट्रीम में, वो अगली बार जो है ज़रूर पार्टिसिपेट करें। हम लोग इंतज़ार करेंगे आप लोगों के जो है कमेंट्स का। और जो भी क्वेश्चन है आप क्वेश्चन तो पहले से ही बना करके भेज दीजिए। हो सकता है कि उस दिन जो है तुरंत तुरंत क्वेश्चन जो है नहीं आ पा रहे होते हैं तो हम जवाब नहीं दे पाते हैं। आप जो है वो भेज दें अपने सारे क्वेश्चन, हम जवाब उनके देने के लिए पहले से ही तैयारी करके रखेंगे। धन्यवाद।